मैंने ना बच्चों को इंग्लिश बोलते हुए इस चीज में कंफ्यूज होते देखा है कि टू डेज एगो ही क्यों लिखा है मैम, टू डेज बिफोर क्यों नहीं लिखा, क्योंकि एगो भी पहले को दिखाएगा और बिफोर भी पहले को दिखाएगा। तो अगर आपको कभी भी इन दोनों को यूज करने में कंफ्यूजन आ जाए कि पहले के लिए मैं क्या लगाऊं, एगो लगाऊं या बिफोर लगाऊं, तो ध्यान से मेरी बात सुनना। एगो हमेशा ड्यूरेशन वाले टाइम के लिए आता है और बिफोर हमेशा फिक्स टाइम के लिए आता है। जब भी आप कहना चाह रहे हो मंडे से पहले तो बिफोर मंडे, समझ रहे हो, संडे से पहले बिफोर संडे, जनवरी से पहले बिफोर जनवरी। और अगर आपने ड्यूरेशन दिखानी है पांच दिन पहले, फाइव डेज एगो, तीन मिनट पहले, थ्री मिनट्स एगो। जैसे यूट्यूब या फेसबुक पे मैं लाइव जाती हूँ और आप उस लाइव को कुछ देर बाद देखते हो तो वो दिखाएगा थर्टी मिनट्स एगो, क्योंकि minute, second, hour, days, months, weeks ऐसा लिखा हो तो वो ड्यूरेशन होता है और ड्यूरेशन के लिए एगो लगता है। जबकि बिफोर का मतलब भी पहले होता है पर वो फिक्स टाइम में पहले आता है। भाई उन्नीस सौ नब्बे से पहले ऐसा हुआ करता था, आपने ये बोलना है तो आप बिफोर लगाओगे। तीन महीने पहले ऐसा हुआ था, आपने ये कहना है तो तीन महीने पहले कह रहे हो तो आप थ्री मंथ्स एगो लगाओगे। तो जहां पे आप टाइम ड्यूरेशन में देखो एगो लगाना, फिक्स टाइम आपको मिले पांच बजे से पहले फिक्स टाइम है, संडे से पहले फिक्स टाइम है, जनवरी से पहले फिक्स टाइम है, दो हज़ार पाँच से पहले फिक्स टाइम है, जून और जुलाई से पहले ये भी फिक्स टाइम है। तो जब वो इस तरीके से पर्टिकुलर जाए तो आप बिफोर लगाना। अगर वो मंथ्स कह रहा है, फाइव सेकेंड्स कह रहा है, टेन ईयर्स कह रहा है, टू वीक्स कह रहा है, तो आप एगो का यूज करोगे। तो यहाँ क्योंकि मैं टू डेज लिख रही थी इसलिए मैंने क्या लगाया है, एगो लगाया है। बाकी फिलहाल का रूल क्या कह रहा है बच्चों, एगो देखा तो सेकंड फॉर्म बोलना इंग्लिश के लाइन में, कुछ और मत बोलना। I met him two days ago की बजाय मैं ऐसा भी तो कह सकती हूँ I met him yesterday. I met him two days ago की बजाय मैं क्या कह सकती हूँ, I met him yesterday, मैं उससे कल मिली थी। समझ गए हम बात को?